Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 29 सितंबर 2021। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका सही जवाब था 27 सितंबर। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को पायलट चरण में कितने केंद्र शासित प्रदेशों में लागू किया गया है, तो इसका सही जवाब था 6। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो इसका सही जवाब है option number C Gurbir Pal Singh. तो लेफ्टिनेंट जनरल गुरबीर पाल सिंह ने 27 सितंबर 2021 को राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के 34वें महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया। उन्हें 1987 में पैराशूट रेजिमेंट में कमीशन दिया गया था। वह नागालैंड और सियाचिन ग्लेशियर में आतंकवाद विरोधी माहौल में कंपनी कमांडर रह चुके हैं। यह उन्हें तस्वीर में देखिए। उन्होंने कश्मीर में घाटी सेक्टर के गहन आतंकवाद विरोधी माहौल में और लेबनान में संयुक्त राष्ट्रीय अंतरिम बल में एक विशेष बल बटालियन की कमान संभाली है। वह कमांडो स्कूल और Indian military training team inspector रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नीमाबेन आचार्य किस राज्य की विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी गुजरात। तो भाजपा की वरिष्ठ विधायक डॉक्टर नीमाबेन आचार्य को गुजरात विधानसभा का सर्वसम्मति से अध्यक्ष चुन लिया गया। वे गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। विधानसभा में मानसून सत्र के पहले दिन को मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने स्पीकर के पद के लिए डॉक्टर आचार्य के नाम का प्रस्ताव रखा, जिसका नेता प्रतिपक्ष परेश धनानी ने भी समर्थन किया। यह उन्हें तस्वीर में देखिए। बाद में सदन के सदस्यों ने डॉक्टर नीमाबेन आचार्य को सर्वसम्मति से अध्यक्ष चुना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व रेबीज दिवस 2021 की थीम क्या है? तो इसका सही जवाब है option number C rabies facts not fear. तो मनुष्य और जानवरों पर रेबीज के प्रभाव के बारे में जागरूकता बढ़ाने, रेबीज को नियंत्रित करने के लिए जानकारी प्रदान करने के लिए प्रतिवर्ष 28 सितंबर को विश्व रेबीज दिवस मनाया जाता है। 2021 विश्व रेबीज दिवस का 15वां संस्करण है। इस वर्ष की थीम है रेबीज फैक्ट्स नॉट फियर। यह दिन फ्रांसीसी रसायनज्ञ और सूक्ष्म जीव विज्ञानी लुइस पास्चर की पुण्यतिथि का भी प्रतीक है, जिन्होंने पहली रेबीज वैक्सीन विकसित की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सौ ग्रां प्री जीतने वाला पहला F1 ड्राइवर कौन बना है? तो इसका सही जवाब है option number B, Lewis Hamilton. तो लुइस हैमिल्टन ने रूसी ग्रां प्री में अपनी सौवीं फॉर्मूला वन रेस जीतकर सौ जीत तक पहुँचने वाले पहले ड्राइवर बन गए। यह हमने तस्वीर में देखिए, हैमिल्टन ने पिछले साल सबसे अधिक रेस जीतने के लिए F1 के दिग्गज माइकल शूमाकर को पीछे छोड़ दिया था। हैमिल्टन दूसरे स्थान पर मैक्स वेरस्टैपेन से 53 सेकंड से आगे रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस केंद्रीय मंत्री ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 जारी किया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Hardeep Singh Puri. तो केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने हाल ही में वार्षिक स्वच्छता सर्वेक्षण के सातवें संस्करण स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 की शुरुआत की, जिसके तहत पहली बार जिलों की रैंकिंग होगी। एस बी एम 2.0 और Atal mission for regeneration and urban transformation AMRUT 2.0 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 1 अक्टूबर को लॉन्च करेंगे। विश्व के सबसे बड़े शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण का सातवां संस्करण भारत की स्वतंत्रता के पचहत्तरवें वर्ष के उत्सव के साथ शुरू हो रहा है। प्रधानमंत्री के डिजिटल इंडिया के दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए सर्वेक्षण का आगामी संस्करण बेहतर तकनीकी हस्तक्षेपों जैसे दस्तावेजों की डिजिटल ट्रैकिंग, स्वच्छता के संबंध में जियो टैगिंग और क्यूआर कोड आधारित जवाब की शुरुआत करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जर्मनी के सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी से चांसलर के लिए उम्मीदवार कौन है जिसने संघीय चुनाव में वोट का सबसे बड़ा हिस्सा जीता? तो इसका सही जवाब है option number B, Olaf Scholz. तो जर्मनी में सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ने आम चुनाव में चांसलर एंजेला मर्केल की Christian Democratic of Union Germany से अधिक वोट हासिल किए हैं। 16 वर्षों से जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल की पार्टी यूनियन ब्लॉक को आम चुनाव में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि 2005 के बाद पहली बार जीतने वाली सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता ओलाफ स्कॉल्स गठबंधन सरकार बनाएँगे। चांसलर मर्केल नई सरकार के गठन तक कार्यवाहक भूमिका में प्रभारी बनी रहेंगी। यह तस्वीर में देखिए, एंजेला मर्केल 16 साल तक चांसलर रही हैं, 2005 से 2021 तक। मर्केल रूढ़िवादी पार्टी की पहली महिला चांसलर थी। बात करें यहाँ पर जर्मनी की तो इसकी कैपिटल है बर्लिन, करेंसी है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वांटम टेक्नोलॉजी पर किस आईआईटी ने सेंटर ऑफ एक्सीलेंस सीओई की स्थापना की है? तो इसका सही जवाब है option number C, IIT Delhi. तो आईआईटी दिल्ली ने क्वांटम टेक्नोलॉजी पर उत्कृष्टता केंद्र सीओई की स्थापना की है। केंद्र संबंधित क्षेत्र में अनुसंधान गतिविधियों का संचालन करेगा। इसका उद्देश्य संस्थान में की जा रही गतिविधियों में तालमेल और सामंजस्य लाना है और डीएसटी और अन्य फंडिंग एजेंसियों से अधिक महत्वपूर्ण परियोजना के लिए प्रमुख जांचकर्ताओं का समर्थन करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, गृह मंत्री अमित शाह ने 28 सितंबर को राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण एनडीएमए के डैश स्थापना दिवस का उद्घाटन किया। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, सेवनटीन्थ। तो गृह मंत्री अमित शाह ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण एनडीएमए के सेवनटीन्थ स्थापना दिवस का उद्घाटन किया।
इस वर्ष के स्थापना दिवस की थीम है cascading effects of disaster events in the Himalayan region. प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव डॉक्टर पी के मिश्रा समापन भाषण देंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में एनडीएमए भारत में आपदा प्रबंधन के लिए शीर्ष निकाय है। इसकी स्थापना आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सांस्कृतिक मानचित्रण पर राष्ट्रीय मिशन एनएमसीएम को इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र आईजीएनसीए को सौंप दिया गया है, जो अक्टूबर 2021 में कितने गांव में ट्रायल रन शुरू करेगा? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 75। तो एनएमसीएम को इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र को सौंप दिया गया है, जो अक्टूबर 2021 में 75 गांवों में ट्रायल रन शुरू करेगा। आईजीएनसीए की स्थापना 1987 में संस्कृति मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संस्थान के रूप में कला के क्षेत्र में अनुसंधान, अकादमिक खोज और प्रसार के लिए केंद्र के रूप में की गई थी। आईजीएनसीए का लक्ष्य वित्तीय वर्ष 2021-22 के अंत तक 5000 गांवों में मानचित्रण का काम पूरा करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2021 कितने वैज्ञानिकों को दिया गया है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 11। तो वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर के 80वें स्थापना दिवस के दौरान साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2021 की घोषणा की गई। सीएसआईआर हर साल 45 वर्ष से कम आयु के वैज्ञानिकों को यह पुरस्कार प्रदान करता है। इसमें कैटेगरीज हैं जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, पर्यावरण विज्ञान, इंजीनियरिंग, गणित, चिकित्सा और भौतिकी। एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि अलग-अलग कैटेगरीज में किसको अवार्ड मिला है। सबसे पहले है biological science category, doctor Amit Shah और डॉक्टर अरुण कुमार शुक्ला। नेक्स्ट है chemical science category, doctor Kanishk Biswas और डॉक्टर टी गोविंदा राजू। नेक्स्ट है earth atmosphere ocean and planetary science category, doctor Binoy Kumar Saikia. Engineering science category, doctor Debdeep Mukhopadhyay. Mathematical science category, doctor Anish Ghosh, doctor Saket Saurabh. Next है medical science category, doctor Jeevan Paniyamakal और डॉक्टर रोहित श्रीवास्तव। लास्ट है physical science, doctor Kanak Saha. बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो एनसीसी के डीजी बने हैं गुरबीर पाल सिंह। नीमाबेन आचार्य गुजरात लेजिस्लेटिव असेंबली से फर्स्ट विमेन स्पीकर बनी है। वर्ल्ड रेबीज डे 2021 की थीम है रेबीज फैक्ट्स नॉट फियर। 100 ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाले फर्स्ट एफ वन ड्राइवर बने हैं लुइस हैमिल्टन। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 हरदीप सिंह पुरी ने लॉन्च किया।
जर्मनी के सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी के चांसलर के कैंडिडेट हैं ओलाफ स्कॉल्स। क्वांटम टेक्नोलॉजीज पर centre of excellence IIT Delhi में सेटअप किया गया। 28 सितंबर को नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का सेवनटीन्थ फॉर्मेशन डे इनॉग्रेट किया गया। इंदिरा गांधी नेशनल सेंटर अक्टूबर 2021 में 75 विलेजेस में आठ ट्रायल रन शुरू करेगा। और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में 2021 का शांति स्वरूप भटनागर प्राइज 11 साइंटिस्ट्स को दिया गया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, नीमाबेन आचार्य किस राज्य की विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.